लेकिन हम शो को आगे बढ़ाते हैं क्योंकि न सिर्फ आपको इस शो के ज़रिए हम पैसे बचाने के नुस्खे देते हैं, निवेश करने के, कमाई के नुस्खे देते हैं, बल्कि आपके पैसों का ख्याल भी आपको कैसे रखना चाहिए इसकी भी बात करते हैं। और जब ख्याल रखने की बात आती है तो मैं क्लियरली ऑनलाइन फ्रॉड्स की बात कर रही हूँ और ऑनलाइन फ्रॉड्स में भी आजकल वरिष्ठ नागरिकों को जो है विक्टिम बनाया जा रहा है, उनको ताक पे रखा जा रहा है, उनकी ऑनलाइन सुरक्षा और उनके साथ तमाम तरह के साइबर फ्रॉड्स के मामले सामने आ रहे हैं। लेटेस्ट जो फ्रॉड है वो AI deepfake fraud है, जहां पर वरिष्ठ नागरिकों को जो है टारगेट किया जा रहा है। Rahul Tyagi, को Founder SAFE Security जो है वो मेरे साथ जुड़ गए हैं इस पर बात करने के लिए। राहुल, स्वागत है आपका। और वरिष्ठ नागरिकों को किस तरह से उनके साथ ठगी की जा रही है और किस तरह से फ्रॉड के मामले बढ़ रहे हैं, उस पर मैं बात करूं उससे पहले जो ताज़ा मामला सामने आया है उसके बारे में हमें बताएं कि ये किस तरह से पूरे फ्रॉड को अंजाम दिया गया है।
कि देखिए, ये जो मोडस ऑपरेंडी है वो सारे क्रिमिनल की सेम है। यूएस में ये अपराध काफी टाइम से चल रहा है, बट इंडिया में अभी अभी एक कह लीजिए लॉन्च ही हुआ है, क्योंकि जो एआई मॉडल से जो बातचीत करवाते हैं ये मोस्टली इंग्लिश लैंग्वेज को ट्रांसलेट करके करवाते हैं। तो इसका मोडस ऑपरेंडी मैं समझा देता हूँ व्यूअर्स को कि ये कैसे चलता है। सबसे पहले जिन लोगों को ये टारगेट करना चाहते हैं उनके कोई भी ग्रैंड डॉटर्स या ग्रैंड सन जो हैं उन, उनको कॉल किया जाता है और वो बोलते हैं हम आपसे बात करना चाहते हैं। अगर आप उनसे पूछते हो आप कौन बोल रहे हो, वो कुछ नहीं बताएंगे और नॉर्मली आपको नॉर्मल कन्वर्सेशन के अंदर सॉरी गलत लग गया, लेकिन उस कन्वर्सेशन के अंदर वो आपका मोबाइल का जो आपका कॉल वो कर रहा होता है वो डिवाइस इस तरीके से कंप्यूटर से अटैच होता है कि आपकी जो कॉल हो रही है वो रिकॉर्ड हो रही होती है, जहां से आपका वॉइस सैंपल उनको मिल जाता है। अब आपने देखा होगा जैसे सिद्धू मूसेवाला या उनके, उनके ओल्ड वर्जन को लेके, उनकी वॉइस को लेके और भी गाने बनाए गए हैं, सिमिलर मेथड से, सिमिलर सॉफ्टवेयर से उस वॉइस को क्लोन करके उनके जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं, जो फैमिली के सीनियर मेंबर्स हैं, उनको उन्होंने मैप किया होता है और ये बड़े एक्सपर्ट लोग होते हैं। और उसके बाद वो उनको कॉल करते हैं, जो वो माइक से बोलते हैं वो एआई मॉड्यूल उसको कन्वर्ट कर देता है उनके नाती पोते जो उन्होंने कॉल पहले की थी उस वॉइस को का रिकॉर्डिंग लेके बेस बना के, ताकि जो वॉइस मॉड्यूलेट वो कर रहा है, जो बातचीत कर रहा है, वो उनके ग्रैंड पेरेंट्स को उनकी आवाज ही लगे। अब इसके अंदर जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या होती है कि वो सबसे पहले करते ही कॉल उनको फोन करते हैं कि मैं बोल रहा हूँ, मेरे को पुलिस ने पकड़ लिया है और मेरे को दस हजार रुपये इमीडिएट चाहिए, ये मेरे लॉयर से बात करिए, और उसी टाइम पे वो दे देता है। अब इस दस सेकंड के कॉन्टेक्स्ट के अंदर वॉइस जो फैमिली मेंबर है वो रिकॉग्नाइज कर ही लेते हैं, और अगर ज्यादा वो बोलेगा तो वो पकड़ा जाएगा। और वो अर्जेंसी ही इतनी क्रिएट कर देते हैं, और वो खास में ये भी बोल देते हैं आप मेरे मम्मी पापा को मत बताइएगा, आप मेरे दादा दादी हैं, नाना नानी हैं, आप प्लीज देख लीजिए, मम्मी पापा को मत बताइए, वो मुझे बहुत डांटेंगे। और इस चक्कर के अंदर मोस्टली जो ठगी है उसको अंजाम दिया जा रहा है। कविता।
राइट, लेकिन राहुल, ऐसा क्या हो गया है कि सीनियर सिटीजन और वरिष्ठ नागरिक जो हैं इन साइबर फ्रॉड्स की नज़र में अब ज़्यादा आने लग गए हैं, क्योंकि ये ग्रुप जो है ज़्यादा वल्नरेबल है और ज़्यादा क्योंकि इंटरनेट और ऑनलाइन सैवी नहीं है, क्या ये एक कारण हो सकता है?
इसके बहुत कारण है कविता। सबसे इंपॉर्टेंट कारण तो ये है कि जो ये जो क्रिमिनल होते हैं ये टारगेट ही उन लोगों के करते हैं जो मोस्टली सेपरेट रहते हैं अपनी फैमिली से। उनके पास एक डेटाबेस कह लीजिए, या वो परचेस करते हैं या खुद हंट करते हैं सोशल मीडिया पे कि वो कौन से ऐसे सीनियर सिटीजन हैं जो सत्तर से लेकर नब्बे साल की उम्र के अंदर हैं, जिनका बैंक बैलेंस अच्छा है लेकिन वो अपनी फैमिली से अलग रह रहे हैं। तो उनको ये फर्स्ट टाइम पे टारगेट करते हैं क्योंकि उनको कोई साथ में हेल्प करने वाला नहीं है, उस चीज को कोई वैलिडेट करने वाला नहीं है, और वो अर्जेंसी ही इतनी क्रिएट कर देते हैं, और क्योंकि ये टैक्स भी इतने नहीं होते वो घबरा जाते हैं और इस टाइम इस, इस कारण वो ठगी का शिकार हो जाते हैं। अब ये हमें नहीं भूलना चाहिए कि जिस तरीके से टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, और अगर आप आज किसी भी एक सीनियर बंदे को कोई भी गाना सुना दीजिए, किसी चाहे अरिजीत सिंह का या किसी का एआई मॉड्यूल का, हम हम भी वो डिफरेंस नहीं क्रिएट कर पाएंगे कि अरिजीत सिंह ने ये गाया है भी है कि नहीं गाया हुआ। सो, उस बेस मॉड्यूल को, सो मेनली आप सोचिए आपकी 10 मिनट की कॉल या 10 सेकंड की कॉल में आपका वॉइस लेके उसका सैंपल कर दिया जाएगा। एक सीनियर सिटीजन के लिए बहुत मुश्किल है। अब ये टेक्निक भी उनको एजुकेट नहीं किया गया कि अगर आपको लग भी रहा है कि उसी नंबर से फोन भी आएगा, क्योंकि कॉलर टाइट कॉलर आईडी स्पूफ कर लेते हैं, तो आपके जो ग्रैंड सन है ग्रैंड डॉटर उनके नंबर से ही कॉल आएगा और वॉइस भी उनकी है, तो उनको इसमें शक करने की कोई गुंजाइश ही नहीं बनती क्योंकि उन्होंने उनको किसी ने सिखाया ही नहीं इस चीज के बारे में। सो, ये जो आई थिंक अवेयरनेस है जो आपके माध्यम से अगर वो सीनियर सिटीजन सुन रहे हैं तो उनको ये ध्यान रखना चाहिए कि जब भी ऐसी कॉल आए, अर्जेंसी क्रिएट हो जहां पे कोई प्रॉब्लम है, एक दो क्वेश्चन ऐसा पूछ लीजिए जो शायद आपको लगता है कि आपके और उस बच्चे के बारे में अलावा किसी को तीसरे बंदे को पता नहीं होगा, ताकि ये कंफर्म हो जाए कि ये आपका फैमिली मेंबर ही है।
बहुत बड़ा सवाल यहाँ पर ये आता है कि जिस deepfake technology की हम बात कर रहे हैं, ये टेक्नोलॉजी तो लगातार बदल रही है। आज हमने देखा कि जो सीनियर सिटीज़न हैं उनके नाती पोतों की आवाज़ में बात करके उनके साथ ठगी हो रही है, और जो मामला फ़िलहाल सामने आया है उसमें तो कई हज़ार रुपए जो हैं वो ठगे जा चुके हैं। कुछ मामले ऐसे भी हैं जहाँ पर लाखों का नुकसान हुआ है, लाखों का फर्जीवाड़ा हुआ है। लेकिन अब अगर हम वॉइस मॉड्यूलेशन की बात करें और एआई स्कैम्स की बात करें तो वो किस तरह से अब ईजाद किए जा रहे हैं नए नए। जब भी आपसे बात होती है राहुल, हम किसी नए तरह के स्कैम की बात करते होते हैं। देखिए
जी बिल, बिल्कुल कविता, और यही आई थिंक वो आपको बताना चाहता हूँ कि जिस तरीके से टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है और एआई जिस तरीके से शेप कर रहा है, वो दिन दूर नहीं है कि आज से तीन साल बाद शायद कोई ऐसी वीडियो हम मार्केट में देख रहे हों जो कि बिल्कुल फेक है, लेकिन उसको ऑथेंटिसिटी करने का हमारे पास कोई जरिया ही ना रहे, और ये बहुत ही डेंजरस चीज है। इसलिए इलन मस्क ने बोला था कि एआई शायद समाज को खत्म भी कर सकता है किसी टाइम पे। लेकिन मैं आपको एग्जांपल दे देता हूं अभी कि अभी एक रिसेंट जो डीप वॉइस के ऊपर एक नया केस आया है वो है डीप फेक। अब डीप फेक में क्या है कि कोई भी आप अननोन लोगों से जब वीडियो कॉल करते हैं फोन के ऊपर, वो आपकी फोन के थ्रू जो कैमरे में जो आप वीडियो कॉल कर रहे हो उसका सैंपल वीडियो लेके सेम वीडियो कॉलिंग आपकी तैयार कर लेंगे। और फिर अगेन वॉइस मॉड्यूल तो है ही है आपका, लेकिन deepfake से आपका वीडियो अगर आप कैमरे के सामने किस तरीके से बैठ रहे हैं, आप लेफ्ट कर रहे हैं राइट कर रहे हैं, जब वो शेप कैप्चर कर लेते हैं एआई सॉफ्टवेयर, ऑटोमेटिकली जब आप अपने ग्रैंडफादर या किसी को भी कॉल करेंगे, दस सेकंड की बीस सेकंड की स्क्रिप्ट रख लीजिए और वीडियो देख के तो वो शायद ही कोई उसमें वॉइस भी उनकी है, वीडियो फोटो भी उनकी है, जिसमें कोई डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर सकता, खासकर एक एज्ड बंदा तो कभी नहीं कर सकता। तो वीडियो सिर्फ डीप फेक्स जो है, प्लस एक नया जो कारगर है आपकी, आपका फेस लेके मॉर्फ कर दिया जाएगा। पहले फोटोशॉप या किसी और सॉफ्टवेयर से करते थे, बट एआई से अब करते हैं, जिसमें आप अडल्ट्री कंटेंट या पोर्नोग्राफी कंटेंट के अंदर ऊपर आपका वीडियो लगा के आपको दे दिया जाता है और आपको ब्लैकमेल किया जाता है, हम इसको वो कर देंगे। और इसका भी एक सर्टेन लिस्ट बनाया जाता है कि कौन से लोग हैं जो ऐसी वेबसाइट विजिट करते हैं, उनका हिस्ट्री, इवन कुछ इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का कोई एम्प्लॉय होगा वो उनकी हिस्ट्री देख लेगा कि ये क्या विजिट करता है, और उसके अकॉर्डिंग ऐसा डेटाबेस कलेक्ट किया जाता है जो कि वर्नेबल लोग होते हैं, उनकी जो प्राइवेट लाइफ को ताक में रखते हुए एक पूरा डिवाइस किया जाता है, एक स्कैम जिसके अंदर उन्हीं लोगों को टारगेट किया जाता है जो आ सकता है। सो वेरिएंट बहुत सारे हैं, बच के रहना पड़ेगा। और आई थिंक जल्दी इसका कोई हल, आई थिंक जो अभी डेटा प्रोटेक्शन बिल भी आया है जो भारत सरकार ने पेश किया है, उसके अंदर भी आई थिंक एआई का कुछ ज्यादा कंट्रोल दिखाया नहीं गया है, जो कि एक कंसर्निंग बात है। शायद uh, सरकार को उसके बारे में देखना चाहिए और uh, जो व्यूअर्स हैं उनको भी थोड़ा सतर्क होना चाहिए कि जब भी ऐसी कोई अर्जेंसी क्रिएट की जाए आपको फोन करके या वीडियो कॉल पे भी कुछ ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ लीजिए अपने फैमिली मेंबर से जो आपको और उनको ही पता है, एक बार कंफर्म करने के लिए। मे बी अगर वो असली में ही आपका नाता और पोती है, वो समझे कि आप मे बी बेवकूफ बना रहे हैं उनको या कुछ, बट रियलिटी में ये क्वेश्चन पूछने का कोई आई थिंक नुकसान नहीं है।
हम्म, बिल्कुल आपने सही कहा। इसके अलावा और क्या तरीका हो सकता है पकड़ने का अगर आपके साथ किसी भी तरह का फ्रॉड हो रहा है ऑनलाइन तो? और साथ ही अब क्योंकि डेटा प्रोटेक्शन बिल में भी एआई को लेकर कोई ख़ास ठोस कदम सामने नहीं आए हैं, तो किस तरह से मदद की गुहार की जा सकती है?
देखिए, बहुत कंपनीज हैं जो ये लेके आ रही हैं अभी ऐसे सॉफ्टवेयर जो ये निर्धारित कर सकते। और यूजुअली देखिए मेन प्रॉब्लम वो नहीं है कि आपका फेक किसी ने कर दिया, स्कैम तो होते रहेंगे, रेपुटेशन डैमेज बहुत ज्यादा लोगों को। और बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो ये कुछ ऐसे एप्लीकेशन या सोल्यूशन लेके आ रही हैं कि जैसे अभी आज मॉर्निंग में देख रहा था कि अगर आपका कोई फोटो मिसयूज हुआ है इंटरनेट पे किसी भी वेबसाइट पे और कोई अडल्ट्री कंटेंट के अंदर उसको कोई यूज कर रहा है, तो आप वो उस वेबसाइट पे अपलोड कर दीजिए, वो पूरा इंटरनेट छान के उसको डिलीट करवा देगा। और आई थिंक उसका कुछ वो प्राइस भी लेते होंगे या नहीं लेते होंगे। सो, ऐसे बहुत सारे सोल्यूशन आ रहे हैं। डेंजरस चीज ये है कविता कि अभी के लिए डीप फेक और डीप एनालिसिस का एक पर्सनल लेवल पे ही आप डिस्टिंग्विश कर पाओगे। जो कोई बारीकी से कोई एनिमेटर है या बारीकी से कोई वीडियो का कंटेंट देखने वाला है वो आप देख सकते हो। अगर आप मेरे को अभी भी देख रहे हैं ये बैकग्राउंड लगी हुई है मेरी, अब एक आम बंदा आपका मेरा जैसा है वो डिटेक्ट कर लेगा, लेकिन ये कोई सीनियर सिटीजन है वो तो यही समझेगा कि ये असली बैकग्राउंड ही है पीछे। तो वो जो अवेयरनेस लेवल है जो सीनियर सिटीजन के अंदर, वो उसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। जितने ज्यादा यूज केसेस हम उनको दिखाएंगे उतनी ज्यादा उनकी नॉलेज के अंदर वृद्धि होगी। और अभी के लिए अनफॉर्चुनेटली इसके अलावा कोई ज्यादा तरीका है नहीं एक सीनियर सिटीजन के लिए इसको डिटेक्ट करने का।
मेरे ख्याल से इस चर्चा को फ़िलहाल यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन लगातार इस तरह के जो मामले बढ़ रहे हैं, बहुत ज़रूरी है कि आप थोड़ा सा सतर्क रहें और तमाम तरह की जो गाइडलाइंस बताई गई हैं इस शो के ज़रिए भी, जो आपको लगातार कोशिश रहती है हमारी जागरूक रखने की, उन पर अमल करें। राहुल, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने समय निकाला इस खास चर्चा के लिए।